हेलो बच्चो वेलकम बैक टो इजो मुंत्रा मैं रवेसर आपका बाइलिजी मेंटर फिर से हमारे चैनल आपका सहबत करता हूं और आज का सेशन बहुत स्पेशल है है फॉर 11 स्टेंडर बाइलिजी स्टुडेंट किया है फॉर दिस यर बिकास अफ देखने वाला है तो चले स्टुडेंट आज का सेशन स्टार्ट करते हैं है तो टोड़े वी अपडेट फॉर तोड़ा सा इस स्कीम इस साल का क्या रहेगा आपका टर्म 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 टू आपको मालूम पढ़ गया होगा कुछी बारे में हम लोग टीटेल ने चले स्टुडेंट तो सब से पहले तो जो को स्ट्रक्चर है इस साल का जिसमें पांच यूनिट आज वी नो के इस अल्ड़ी के इंट्रक्शन में हमने बाली जी के पूरे से लबस को देख लिया था होगे तो फाइट साथ देर ओके और जो कोर स्ट्रक्चर इस साल के लिए जो को मौडिफाय किया गया है 22 लेकिन आउट और 22 यू है तो स्टेड़ी ओनली 18 लेसंस अरे बड़ी बात है इसंट इसंट टो खाली अट्रा एकेंसी वार्ट लेसंस को ही आपको इस साल स्टेड़ी करना है बच्चों तो बहुत ज्यादा लोड आपका कम कर दिया चार लेसं पर शेयर नहीं वारे नहीं को ऊसके बारे में देखने वाले तो कुछ लेसंस का और पार्शल भी हुआ है कुछ जो लेसंसे अनका उनका मीज़र डिलीशन हुआ है तो बारे में अगले सेशं सेचन पर अब तो ट३ल जो आपका केसी मांक्स है तो आउट अट एअप हो गया है term 1 में theory 35 marks का practical 15 marks के लिए रहेंगे तो total 50 marks for term 1 similarly term 2 में same theory 35 marks practical 15 marks total 50 marks का मतलब है दोन डोटर्म मिला के you will get total 100 marks and target है हमारा 95 plus मिलना चाहिए उसके sessions हमारे live session चल रहे है और vision patch जो है उसमें हमारा neat का aspect भी चल रहा है तो you are all welcome for our live sessions okay चले तो अब हमनों के इसको डीटेल में देखने वाले whatever guidelines have come from the CBSE board उसके बारे में देखते हैं कि भई term 1 में कौन-कौन से units है या कौन-कौन से chapters are more important और हर chapter में से कौन-कौन सा portion आपको करना कौन सा portion नहीं करना उसके बारे में भी हमनों देखेंगे okay so that there will be clear cut you can see idea को कौन से चैप्टर को हम को इस साल study करना है okay term 1 and term 2 okay respectively चले तो this is what is the evaluation scheme given by the CBSE to CBSE के website से ही हमें यह evaluation scheme मिला है तो you can see students very clearly यहां पे दिख रहा है जो understand कर रहे है कि term 1 में team units में से चैप्टर आने वाले तो पहला unit जो है we know it is the diversity of living organism okay diversity of living organism के चारो chapters chapter 1 chapter 2 chapter 3 and chapter 4 और इसमें थोड़ा minor deletions हुए minor reductions हुआ है हम लोग अभी देखेंगे इसके बाद मैं आचली deleted part and को भी देखने वाले हम लोग पिर unit 2 भी आने वाला है आपके term 1 में structural organization in plant and animals जिसमें total आपके एक एंसी तीन chapter है जिसमें से 5th chapter आने वाला है 7th chapter आने वाला है और दोनों chapter में से major portion delete किया और धियान दीजे मजे की बात है कि 6th chapter को delete किया गया है पूरा डिलीट है तो आपको 6th chapter नहीं पढ़ना है तो मजे के बात है आपको बहुत बड़ा एक लोड कम हो जाएगा युनिट 3 में आपका है cells related chapter तो इसमें chapter 8 9 और 10 जिसमें 8 और 9 चैप्टर जो है यह आपका टम 1 में आने वाला है और देख सकते हैं नीचे टम 2 में chapter 10 को include किया गया है तो 8 और 9 में कोई से reduction नहीं है अब हम लोग देखने वाले कि chapter wise भी देखने वाले कौन से topic आपको पढ़ने कौन से topic आपको नहीं पढ़ना है तो यह भाई साहब आपका term 1 का portion होगे और फिर मार्क्स देखें तो यूनिट 1 जो है उसमें से 15 मार्क्स आएंगे यूनिट 2 चैप्टर 5 और 7 वह भी रिद्यूस किया हुआ है इसके लिए इसका वैले थोड़ा कम कर दिया 8 मार्क्स का है और सेल्स ट्रॉक्चर और फंक्शन के फिर्स्ट चैप्टर जो है सेल और आपका है मौलकूस उसमें से आपका 12 मार्क्स आने माला है और पार 15 मार्क्स मिलने ही चाहिए तो से टर्म 2 में आपर फिर से यूडिट 3 का यूडिट 3 का एक ही चाप्टर इसमें इंक्लूड किया है चैप्टर 10, 7 चोटा चैप्टर है तो पांच मार्क्स का वेल्यू दिया गया है और अगल फीजोलोजी फौथ चैप्टर इस मुझे की बास प्लांट फिल्ट का पहले दो चैप्टर सी इनार की ऐलेवन ट्वेल चैप्टर यह दोनों आपको नहीं करना है तो प्लांट फिसुलोजी को अगर धियान से पर देखेंगे सबसे बड़ा यूनिट जो है कि हमने डिसकस किया था उसमें पहला चैप्टर देखिए सिक्स्टीन चैप्टर कर दिया है और बाकी चैप्टर रखेंगे 17 18 19 20 21 22 22 में मेजर डिलीशन है लेकिन 21 में थोड़ा सा माइन डिलीशन तो यह सारे डिलीशन अभी हम लोग नेक्स्ट स्लाइट में देखने वाले सबसे बड़ा यूनिट है आपका इसका मतलब है अभी अगर आप टोटल करेंगे तो टोटल वेटेज एकन सी और टर्म तो इस अलसो 35 तो इसके लिए टर्म वन एंड टर्म टू करकर आड़ करेंगे तो 35 प्लस 35 70 मार्स का आपका थेरी एकन सी वार्ट पोर्शन आपको करना है तो यह होगे आपकी थेरी के बाद तो साइमल्टेनेसली साथ साथ प्रैक्ट का वेटेज है अब Coach अर्ण 2 के जो प्रैक्टिकल्स फिर्टी मेश सिंस्स करेंगे तो तो टो तो मिए तो तोटव यह 15 टोटल भहिया आप लोगों को 100 मार्क्स कमाने हैं और बहुत ही असानी से आप अच्छे से अच्छे मार्क्स इस साल ला सकते हैं 95 प्लस असानी से मिल सकते हैं प्रोवाइड़ यू विल इकन सी वाट फोकॉस ऑन यूर स्टेडीज और जितना इकन सी हम लोग आपको live session में पढ़ा रहे अगर आप उस पर भी focus करेंगे अपनी तरफ से थोड़ जोड़ लगाएंगे 95 प्लस लाना बहुत ही आसान होगा तो चली यह हो गया इन नट्शेल इस साल का आपका course structure evaluation scheme और the term wise distribution of the chapter अब देखते हैं ज्यादा कौन से chapter में से कितना portion you can see what निकाला गया है कि कुछ chapter में से बिल्कुल भी आपका डिलीशन नहीं किया गया है कुछ chapter में minor थोड़ा से topics को विल्ट किये कुछ chapter में almost पूरा का पूरा पूरा गया भी कर दिया है तो देखते हैं one by one which chapter you can see is kept कौन से topics को already we have seen the entire syllabus in the initial जो पहला मैंने सबसे introductory आपका lecture लिया था उसी को हम लोग consider करके अभी हम लोग study करते हैं अब चैप्टर वाइस study करना है बच्चों के चलिए पहला चैप्टर लिविंग वर्ड एकन सी हमारा चल रहा है लिविंग वर्ड चल रहा है complete भी हो गया इस चैप्टर के topics हैं सारे topics हम लोग ने कवर कर लिये हैं तो इन में से जो लास topics है tools for study of taxonomy museum, zoological park, harberia, botanical garden इतना portion यह topics को delete कर दिया गया है यह आपको इस साल evaluation के लिए नहीं आएगा मतलब exam में नहीं आना वाला है term 1 का यह topic है यह exam में नहीं आएगा बच्चों की minor deletion किया गया है from chapter 1 the living world तो इतना अभी आपके दोड़ असल लूड़ अभी आपका study का कम हो गया होगा ज़रूर ओके पिर चैप्टर टू biological classification very important chapter है point of you बहुत important chapter है तो इस chapter में five kingdom classification आपने पढ़ना है फिर चैप्टर में से कोई भी टॉपिक डिलीट नहीं किया है बच्चों के चले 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 चाप्टर 3 unit 1 का थर्ड चैप्टर प्लांट किंडम इस चैप्टर में we are going to study about the major plant groups algae, bryophyta, teradophyta, gymnosperm लेकिन इस chapter से angiosperm topic को delete किया गया है तो angiosperm जो most dominant group of plant है उसके दो classes dicot and monocot इसको भी study in करना है बाकी जिप्ते भी आपके major groups algae, bryophyta, teradophyta, gymnosperm उसके तीन से पांच cilind features distinguished features और दो example को आपको इस chapter में study करना है मतलब इस chapter का खाली minor deletion हुआ है वन एकेंसी topic आपको study नहीं करना है एंज जो sperm up to the class level नेक्स्ट आपका chapter 4 animal kingdom unit 1 का लास्ट जो topic है उसमें भी आपको animals के saline features non-cordiator को final level तक और को आपको class level तक study करना है और हर एकेंसी group के 3 से 5 special features और कम से कम दो एक्सांपल आपको study करना है तो इस chapter में से भी कोई deletion नहीं है तो यह जो unit 1 है इसको ज्यादा value मिला हुआ है तो इसके लिए अच्छी तरह से unit 1 को अच्छी तरह करना है क्योंकि major marks we can see term 1 में unit 1 से आने वाला है situation scenario चली अब जाते है unit 2 में unit 2 जो है उसका पहला चाप्टर है morphology of flowering plants इसमें भी नहीं चली इस और डिफ्रेंट टॉपिक्स बहुत लंबा chapter है तो इसमें plant के जो में पार्ट से flowering plant angiosperm plant जो है उसके में पार्ट को आपको study करना है लेकिन इस chapter में से भी major deletion हुआ है क्योंकि root stem leaf fruit seed modifications यह पार्ट आपको नहीं करना है तो देखिए खाली आपको study करना है एक एंसी आपका inflorescence part करेंगे आप flower को study करना है और study of family यहां पे है कि कोई भी एक family आपको study करना है तो that will depend upon your college school teachers जो है आपके जो सेशन है तो कौन सा family आपको teach करते उसी को आपको prepare करना पड़ेगा आपको हम लोग यह पढ़ाने वाले है 95 प्लस का सीरी जो है टार्गे 95 प्लस सीरीज में हम लोग आपको सिखाने वाले तो मेजर डिलिशन इस चैप्टर को हुआ है तो थोड़ा सा एकन्सी दूर्ड अच्छा फिल हो रहा होगा चले अब नेक्स चैप्टर जो है चैप्ट से तो प्लांट टिशू स्टेडी करना है इसमें मैस्मेटिक पर्मेनेंट सिंपल कॉंप्लेक्स अनेटोमिया फंक्शन रूट स्टेमन लीव का करना था और खुशी के बात है कि पूरा का पूरा चैप्टर ही रिडिट हो गया है तो इसमें से कोई भी टॉपिक आपको चैप्टर का चैप्टर है स्ट्रक्चरल और गनाइज़ेशन इन अनमल टिशू और आपको कॉक्रोच का स्टेडी करना है तो इसमें से देखिए अनमल टिशू को रखा गया है क्यूंकि इसमोर बेसिक लेकिन कॉक्रोच भाई साब जो है इसके सारे टॉपिक्स को डिलीट कर दिया है को पसंद नहीं तो इसके लिए उपर वाने सुन ली और को को से से डिलीट कर दिया है मतलब में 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 ऐसे सब्सक्राइब ऐकरी उखुपाइश मोर्स एकईंसी कंटेंट ऑफ जिस चेटर जपाइब चेटर में सुझ हुआ है है को गिने की बात है खुश हुआ बच्छो चलिए अवी चैप्टर एतृत यूनिट थे चैप्टर में से पहलाच चैप्टर फंडामेंटल चैप्टर है पाली ईंटरेस् थेसल थेरिस सेल कियो है इस ट्रक्टर हो तो बिदिक शैल बेटरिस य कि खिर सब्सक्रただ करना है रूंपी कि करना व्ल्यद खिर्स यॉटिश ब।रूर्ण डॉल команд का दिलीडोर्टु थे क्योंकि cell is not only the basic unit of life but it is the most one of the most basic concepts of what biology okay so second chapter है आपका unit 3 का biomolecules बहुत important है chemical constitute of cells okay okay biochemistry बहुत सारे fields से related है biotechnology से related है okay basic component of the cell जो है cell structure के साथ ही ज्यादा important है इस के लिए इस chapter के भी सारे topics को वह से रखा गया है there is no deletion of this you can see what chapter okay तो यहां तक हो गया है आपका unit 1 का sorry term 1 का portion हमारा यहां पर हो गया है complete okay तो इस तरह हमने term 1 के syllabus को देख लिया कुण से topic है कुण से topic नहीं है तो ultimate term 1 थोड़ा सा relaxed है क्योंकि 2 में जो पहला चैप्टर है वो इनिट 3 का last topic है cell cycle and cell division यह भी one of the most important basic concepts है biology का okay तो इसका understanding naturally almost every aspect जो है reproduction से related है growth से related है correct no metabolism से related है इसके लिए इस chapter के भी topics को दिलिट नहीं किया है cell cycle phases सबसे चोटा रहने कि actually chapter सबसे चोटा chapter है in your entire syllabus okay जिसमें basic concepts है mitosis meiosis okay जो आपने 10 में भी पढ़ा है stages और कि significance को आपको study करना है तो none of this topics has been deleted that there is no deletion of this you can see chapter very interesting chapter आपका चल भी रहा होगा इस chapter वह केंसी चले भी next आपका है plant physiology minute for is plant physiology उसका पहला चप्टर है transportation in plants okay और इस चप्टर में बहुत सारे जो टॉपिक है almost एकंसी very heavy chapter था ये okay इस chapter को पूरा का पूरा delete कर दिया है तो एक बहुत you can see what खुशी के बाद होगी आप लोगों के लिए थोड़ा बहुत relax आप फिल कर रहे होंगे क्योंकि बहुत important इकंसी concept वहले थे लेकिन थोड़ से difficult concept भी इस chapter में थे तो इसको delete किया गया है लेकिन अगर आप इस chapter को आपको पढ़ लेना चाहिए यह मैं आपको एड करता हूं कि जो लोग need का steady करना चाहते तो उनको यह सारे टॉपिक उसको पढ़ना ही पढ़ेगा क्योंकि अल्टिमेटी के सी टॉपिक सारे टॉपिक चैप्टर की डिलीट है मतलब यह चैप्टर भी पूरा का पूरा डिलीट किया गया है तो दो चैप्टर 11 and 12 of the plant physiology unit 4 का डिलीट किया गया है तो मेजर एकेंसी वाट क्योंकि 25% डिलीशन करना है तो अल्टिमेटली क्या है सैक्रिफाइस तो करना ही पड़ेगा चलिए अभी यूनिट 4 का जो फंडामेंटल आपका biological reaction है उसको डिलीट नहीं कर सकते है फोटो संथेस इस वन अब दो मोस्ट इंपोर्टन एकेंसी लाइफ प्रोसेस क्योंकि पूरा लिविंग वर्ल्ड जो है वह इस फोटो संथेसिस पे डिपेंड है डिरेटली एंडारेटली आज वी लोगे तो इस चैप्टर को दो भाई पूरा का पूरा चैप्टर आपको स्टड़ी करना है तो यह डिलीट नहीं किया है नन अप डिस टॉपिक का डिलेटली इंपोर्टन चैप्टर फेर उसी तरह रेस्पिरेशन पूरे लिविंग वर्ल्ड में Respiracation की वह process है जिसे एनेरजी में होता है तो यह भी basic concept है Actually photosynthesis and respiration are two exactly opposite reciprocal process और एक दूषारों को क्या करते हैं support करते हैं क्योंकि दोनों जो process है वह एक दूसरे से relate करते हैं क्योंकि एक process अगर forward reaction है photosynthesis को अगर forward reaction बोलोगे तो रेस्परीशन जो है वह उसका बैकवर्ड रियक्शन है और दूनों के बालेंस से ही इन्वार्मेंट में औककरमिडास का लेवल बालेंस में रहता है तो यह बहुत सकते हैं आपको पूरा स्टड़ी करना है फिर प्लांट ग्रोथ इस में से थोड़ा सा नहीं बहुत ज्यादा पोर्शन डिलेट किया गया है सी जविनिशन फेस और प्लांट ग्रोथ ग्रोथ इसको निर्ट प्रोशेश तो इस तो इस में आपको खाली फ़्रेग्रीयूलेटर वाला यह थोपी क्योंड भी कहते हैं या प्लांट ग्रोथ रो सबसे बड़ा यूनिट भी है तो उसमें है आपके टोटल एकेंसी वाट साथ टॉपिक से उस पर पहला टॉपिक जो है डाइजेशन एब्सॉप्शन आप्सॉप्शन आपको इस साल डाइजेस्टिव सस्थम पढ़ने को नहीं मिलेगा और से रिलेटिड हाँ कुछ जो बेसिक से वह भी आपको पढ़ने के लिए इसके लिए रीडिंग कर लिजिए विकॉज अगर आप नीट देना चाहते है तो अल्टिमेटी ए टॉपिक हो सकता है नीट में इंक्लूड किया जाए जाए चलिए ब्रीधिंग एंश्चेंज गैस इस चैप्टर के सारे टॉपिक्स इ किया जा सकता है तो उसको आपको पढ़ना है और इस चैप्टर को भी पूरा का पूरा एकंसी साबूत रखा गया है कोई डिलीशन नहीं है चलिए नेक्स बोडी फ्यूड एंड सर्कुलेशन दिल की धड़कन हमारे बोडी में जो नाइचली अनिमल के बोडी में जो ट्रा करता है तो बेरियस मैं सब्सक्राइब करता है तो बड़ी कैदे करने करता तो दिल के बात करने हैं तो दिल को नाईची इस थाबूत रखना ही पड़ेगा okay some diseases at the end क्योंकि हर फिजिलोजी ये human physiology के बारे में जो हम लोग study कर रहे हर physiological एकन सी chapter के end में certain एकन सी common diseases को भी आपको study करना है short में आपको study करना है okay तो इस chapter को भी पूरा वैसे का वैसे रखा है there is no deletion from this chapter the next chapter is excretory procs and elimination very important concept क्योंकि body में जो भी waste generate होता है during the metabolic activities वो गर store हो गया तो it can be have a toxic effect on the body तो उसको निकालना है वही वेस्ट को आपको निकालना है clean रखना है body को okay internally तो उसके लिए excretion is very important तो इस chapter में भी important concept से तो यह सारे chapters के topics कोई भी topic delete नहीं हुआ है तो full chapter is kept as it is no deletion from this chapter okay फिर locomotion and movement chapter number 20 इसमें skeleton पढ़ना था आपको muscle contraction कैसे होता है क्योंकि it is related to आपका animal tissue animal tissue में अगर आपका animal tissue हो गया देखिए muscular tissue के action को आपको इस chapter में study करना है joints के बारे में study करना है तो बहुत से टॉपिक ते मुसल कैसे contract होते है skeletal muscle का functioning आपको study करना है उसके types को आपको study करना है वाकि टॉपिक जो है चाप्र के delete कर दिये गये हैं तो एक एक अच्छी बात है आपके लिए okay तो there is a major deletion from this chapter also locomotion and movement where neural control is coordination yes one of the main chapter of control and coordination nervous control भी कहते है उसको okay तो very important chapter है okay और बहुत interesting भी क्योंकि इस chapter जो आपका nervous system का बोल सकते follow up कि nervous system आपने animal tissue में पढ़ रहे होंगे या पढ़ना है आपको okay तो उसी का continuation है यह okay इस chapter में भी बहुत सारे topics है okay आपको सिस्टम को study करना जो अपको में central nervous system peripheral nervous system autonormous nervous system visceral nervous system nervous system और नर्व सिस्टम रियर्व इंप जनरेट कैसे होता है वो transmit कैसे होता है लेकिन कुछ last topics जो है जैसे reflection okay आपका sensory perception को रखा लेकिन सेप्शेप्शन सेंसरी और इलिमेंटरी स्ट्रक्चर आई एंड यह यह पार्ट डिलीट कर दिया गया है तो माइनर डिलीशन इस चैप्टर का हुआ है और लास्ट चैप्टर आपका केमिकल कोडिनेशन को के हार्मोनल कोडिनेशन जो बॉडी में होता है इं हर चैप्टर के बारे में देख लिए स्टुट्स तो इस साल भी बॉर्ड ने 25% पॉर्शन आपका डिलीट किया गया है और लोड जो है नहीं पढ़ना चाहे तो लास्ट चैप्टर इस साल भी आपका डिलीशन किया गया है और पोर्स को भी इस बार अच्छी तरह और और इस वेरी पॉजिटिव साइंड किया गया है तो इस साल बिल्कुल नहीं होने वाला है तो भी एक्जाक्ली दो टूम बन टूम में कौन-कौन से टॉपिक से जिसके बारे में पहले सेशन में हमने देख लिया है तो टेक द फुल एकंसी वाट गोल्ड न अपरचिनिटी और अगले सेशन के लिए तो लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए और हमारे लाइब सेशन को जुरूर देखिए और अपने दोस्तों को भी उसके बारे में बताइए बिकास भी आर विए जेखिए और विए अग्टी फाइब सेशन को भी गया है और विजन बाच में नीट जो एकंसी वाट नेक्स सेशन में आपको मैं फिर प्राओंगा प्राक्तिकल अस्पेट तो नेक्स जो सेशन आएगा उसमें प्राक्तिकल से रिलिटेड इन्फोर्म आप लिए नेक्स विडियो तब तक बाच्टुरन टेक्ट केर और श्यवख एह